हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, जैसे कि आजकल मैं ये हिमाचल जीके के सीरीज़ कुछ एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ चला रहा हूँ। तो आई होप ये क्वेश्चंस आपके आने वाले अपकमिंग जो भी हिमाचल के एग्ज़ाम रहेंगे, जैसे आपके H P S S C के रहते हैं, क्लरिकल का रहता है, पटवारी के होते हैं, जे ओ ए के, जो भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हैं, तो उन सब के लिए ये काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। तो बाकी इन क्वेश्चंस को दोस्तों आप प्लीज़ रिवाइज़ करते रहिएगा, क्योंकि कंपटीशन आजकल बहुत ज़्यादा हो गया है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। दोस्तों, हिमाचल में पझौता आंदोलन कब चलाया गया था? दोस्तों, ये हिमाचल में काफ़ी फेमस आंदोलन चलाया गया था किसानों के द्वारा। तो दोस्तों, ये आपका 1942 में चलाया गया था। और पझौता पझौता में दोस्तों एक किसान सभा थी, जिसके द्वारा बाद में ये आंदोलन चलाया गया था। तो ये पझौता किसान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों, ये थे लक्ष्मी सिंह जी। और वहीं पे इसी पंजा पझौता किसान सभा के एक सेक्रेटरी थे, तो जिनका नाम आपका वैद्य सूरत प्रकाश जी था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। हिमाचल में धामी गोलीकांड जब हुआ था तो उसके बाद international Indian sorry Indian National Congress जो थी दोस्तों, तो उसके द्वारा किसकी अध्यक्षता में एक इन्वेस्टिगेशन के लिए कमेटी बनाई गई थी? तो दोस्तों, ये थे आपके लाला दुनी चंद जी, जिनकी अध्यक्षता में ये कमेटी बनाई गई थी। और हिमाचल में, हिमाचल प्रदेश में प्रथम प्रजामंडल की स्थापना दोस्तों कहाँ पर हुई थी? तो दोस्तों, ये आपकी सिरमौर में हुई थी और ये उन्नीस सौ उनतालीस को हुई थी। और दोस्तों, हिमाचल में बाबा कांशीराम जी जो थे, उनको पहाड़ी गा, पहाड़ी गांधी का नाम किन्होंने दिया था? तो दोस्तों, ये नाम इन्हें पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था। और बाबा कांशीराम जी को पहाड़ी गांधी का नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। साथ में बाबा कांशीराम जी को एक और नाम दिया गया था, तो वो था पहाड़ी बुलबुल। और दोस्तों, ये दिया गया था सरोजिनी नायडू के द्वारा। और दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गांधी जी के द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू किया गया था? तो यानी कि दोस्तों, गांधी जी ने इंडिविजुअली सत्याग्रह शुरू किया था। तो दोस्तों, ये किया था 14 जुलाई 1942 में। और शिमला कॉन्फ्रेंस को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, ये आपका बेवल कॉन्फ्रेंस के नाम से भी जाना जाता है। और हिमाचल में पहाड़ी रियासतों की जो क्षेत्रीय परिषद थी, तो दोस्तों उसका प्रथम सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों, ये आपका आठ दस मार्च 1946 को मंडी में हुआ था। दोस्तों, हिमाचल की सबसे ये इम्पोर्टेंट पहाड़ी रियासत जो ये एक क्षेत्रीय परिषद थी, इसका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा है दे हिमाचल की स्वतंत्रता में भी और देश की राष्ट्रीय कांग्रेस में ये सहयोगी थे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि शिमला से भारत छोड़ो आंदोलन को किसने लीड किया था, यानी किसने नेतृत्व किया था? तो दोस्तों ये थे आपके राजकुमारी, ये आपके राजकुमारी अमृत कौर जी थे, जिन्होंने हिमाचल से भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि हिमाचल में हांगरंग वैली यानी हांगरंग घाटी कौन से ज़िले में स्थित है? तो दोस्तों ये आपके किन्नौर में है। और हिमाचल में दोस्तों एक और फेमस घाटी है, तो वो सांगला घाटी है। तो ये सांगला घाटी हिमाचल में कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये आपकी हिमाचल में, ये भी किन्नौर में ही स्थित है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि सुकेत सत्याग्रह किसके द्वारा चलाया गया था और इसके नेतृत्व कर्ता कौन थे? तो दोस्तों ये पंडित पद्मदेव जी थे जिन्होंने सुकेत सत्याग्रह चलाया था। और डूम आंदोलन हिमाचल, तो दोस्तों ये डूम आंदोलन हिमाचल के बुशहर में हुआ था। तो ये कौन से वर्ष हुआ था? दोस्तों ये अठारह सौ उनसठ में डूम आंदोलन चलाया गया था। चंबा सुरक्षा लीग, तो दोस्तों ये चंबा सुरक्षा लीग के नेतृत्वकर्ता यानी लीडर कौन थे? तो दोस्तों ये थे आपके एम ए अहमद। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि गदर पार्टी के जो लीडर थे जिनका नाम स्वामी कृष्णानंद था, तो दोस्तों उनको एक किसी अन्य नाम से भी जाना जाता था, तो दोस्तों वो था हरदेव। वहीं पे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं ये कि भूमि आंदोलन यानी हिमाचल में भूमि आंदोलन कब, ये भूमि आंदोलन दोस्तों भूमि बंदोबस्त आंदोलन हिमाचल में कब हुआ था? तो दोस्तों ये आपका 1930 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, हिमाचल में जुग्गा आंदोलन कौन से शासक के यानी किस शासक के खिलाफ हुआ था? तो दोस्तों ये शासक थे अमरचंद जी, तो उन्हीं के अत्याचारों के खिलाफ ये हिमाचल के किसानों और जो वहाँ के पीड़ित जनता थी उनके द्वारा जुग्गा आंदोलन किया गया था। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि हिमाचल में काला टॉप खजियार, ये दोस्तों एक काफ़ी फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो दोस्तों ये कौन से ज़िले में है? तो दोस्तों ये आपके चंबा ज़िले में स्थित है। वहीं पे दोस्तों ये बहुत ही इजी और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? तो दोस्तों ये आपका वेस्टर्न ट्रगोपान है, जिसे जाजू राणा भी कहते हैं। और दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि हिमाचल में टुंडा वन्य जीव अभयारण्य कौन से ज़िले में पड़ता है, यानी किस ज़िले में है? तो दोस्तों ये भी आपका चंबा ज़िले में है।
और ये टुंडा वन्य जीव आपका चंबा में है। तो दोस्तों हिमाचल में जैसे कि आपको पता ही है कि अपना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, नेशनल पार्क्स का, इन सभी का अपना अपना यहाँ के बायोडाइवर्सिटी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। तो इसलिए ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं आपके, ज़्यादातर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी कहाँ पर है, नेशनल पार्क्स कहाँ पे है। तो दोस्तों इनको थोड़ा रिवाज करते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, जैसे कि अभी लास्ट क्वेश्चन आपको पता ही दोस्तों, तो ये क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि इसका आंसर कौन सा है। कि हिमा या मुझे ये बताइए दोस्तों कि देवभूमि के नाम से कौन से राज्य को जाना जाता है। जो भी आपके आंसर होंगे दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। And thanks for the watching video friends, thank you.